तो स्वागत है मेरे YouTube channel पे। तो आज की वीडियो जो है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ के ऊपर में, जो कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Indian consulate जो है कांधार का, उसको क्लोज़ कर दिया गया है। हमारे देश की सरकार ने अपने जितने भी डिप्लोमेट्स और आईटीबीपी पर्सनल्स थे वो कांधार के कॉन्सुलेट से वापस बुला लिए हैं। और जैसा कि एक न्यूज़ में देखा गया है, ये इनके नंबर जो है पचास हैं, तो पचास डिप्लोमेट्स और आईटीबीपी पर्सनल्स को वापस बुला लिया गया है। तो आज हम इसी न्यूज़ को पढ़ने वाले हैं। जैसा कि आपको पता होगा, जब डोनाल्ड ट्रंप अपने प्रेसिडेंटशिप की कैंपेनिंग कर रहे थे तो उन्होंने एक बहुत बड़ा प्रॉमिस किया था कि मैं अपने यूएस ट्रूप्स जो हैं मिडल ईस्ट कंट्रीज़ के अंदर मैं उनको मैं वापस बुला लूँगा। तो इसी के चलते Afghanistan के Afghanistan में से यूएस ट्रूप्स वापस जाने लगे हुए हैं। तो इसी के चलते में ही जो है तालिबान फिर से उठ खड़ा हुआ है और Afghanistan की बहुत सी टेरिटरी उसने क्लेम कर ली है और उनके हिसाब से उन्होंने 80 परसेंट Afghanistan के ऊपर में कब्जा कर लिया है। लेकिन यूएस ट्रूप्स की और यूएस इंटेलिजेंस एजेंसीज़ की अगर हम माने तो 49 परसेंट या 40 टू 49 परसेंट एरिया जो है Afghanistan के पास में है। तो जैसा कि आप अपने मोबाइल स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये द हिंदू का एक बहुत बढ़िया आर्टिकल है। इन्होंने जो है बताया है कि तालिबान के अंदर, तालिबान जो है अपनी टेरिटरी बहुत धीरे धीरे बढ़ा रहा है और इसी के चलते जो कांधार का कॉन्सुलेट है Afghanistan के अंदर में, उसको बंद कर दिया गया है सिक्योरिटी रीजंस के चलते। इंडियन गवर्नमेंट ने स्पेशल इंडियन एयरफोर्स की एक फ़्लाइट भेजी थी, जिधर से हमने अपने 50 डिप्लोमेट्स और सिक्योरिटी पर्सनल जो इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस के थे आईटीबीपी पर्सनल्स, इनको इवैक्यूएट किया है। ये एक Afghanistan का अभी पॉलिटिकल मैप है और इसके अंदर आप रेड कलर का जो एरिया देख सकते हैं, ये कंटेस्टेड एरिया है, मतलब यहाँ पे लड़ाई चल रही है Afghanistan की फोर्सेस के बीच में और तालिबान के बीच में। और जो ये ब्लैक एरिया आप देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा एरिया तालिबान के अंडर है। जैसा कि आप देख सकते हैं 50 परसेंट एरिया जो है तालिबान के अंडर आ चुका है और बहुत जल्दी ये आगे भी बढ़ने वाला है। और मेरे मेरा मानना तो ये है कि वहाँ पे जो सिविलियन गवर्नमेंट आई थी वो अब बहुत ज़्यादा ख़तरे में है। आ, कुछ टाइम बाद में Afghanistan फोर्सेस भी जो हैं उसके सामने सरेंडर कर देंगी और तालिबान का ही जो है एक सिंगल पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी बन के उभरेगी और वो उसका ही पूरा कंट्रोल रहेगा पूरे Afghanistan के ऊपर में। अब मैं आपको बताऊंगा कि एक एम्बेसी और कॉन्सुलेट के बीच में क्या डिफरेंस होता है और इनका क्या काम होता है। तो एम्बेसी जो है उसको एक अलग कंट्री में सेटअप किया जाता है। जिस भी कंट्री के साथ में डिप्लोमेटिक रिलेशन सेटअप हो चुके हैं तो उनको ही डिप्लोमेटिक प्रेजेंस के लिए ही एक कंट्री दूसरे कंट्री के अंदर में अपनी एक एम्बेसी बना के रखती है। तो हमारी जो एम्बेसी है इंडिया की Afghanistan के अंदर काबुल में इस्टेब्लिश हो रखी है और इसी का ही एक सब ऑफिस होता है कॉन्सुलेट। तो ये एम्बेसी का काम तो होता है डिप्लोमेटिक रीजन्स और डिप्लोमेटिक रिलेशंस को हैंडल करना, और ये कॉन्सुलेट का काम जो होता है ये एक्चुअली इनका काम होता है वीज़ास रिलेटेड या फिर ट्रैवल रिलेटेड काम करना, ताकि हाँ हम दोनों के बीच में, दोनों कंट्रीज़ के बीच में जो है ट्रैवल जो है अच्छा हो सके, हमारा कल्चर एक दूसरे से शेयर हो सके। हमारे चार कॉन्सुलेट जो हैं Afghanistan के अंदर में, जिसमें पहला कांधार में है, दूसरा जलालाबाद में है, तीसरा हैरत में है और चौथा मज़ार शरीफ में है। और एक एम्बेसी है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, वो काबुल में है, जो कि Afghanistan का कैपिटल है। अब मैं इसका मैप जो है आपको दिखा देता हूँ। तो मैप में ये है Afghanistan का मैप। इसमें सबसे पहला जो आप देख रहे हैं कांधार का, यहाँ पे एक हमारा कॉन्सुलेट है। इसके बाद में दूसरा कॉन्सुलेट जो है हमारा हैरत में है, जो कि यहाँ पे इस्टेब्लिश हो रखा है। और तीसरा कॉन्सुलेट जो है जलालाबाद में, जो कि यहाँ पे इस्टेब्लिश है। और चौथा कॉन्सुलेट और आखिरी है वो मज़ार शरीफ के अंदर है। इसके बाद एक हमारी जो एम्बेसी है वो काबुल में है, जो कि यहाँ पर है। तो इसमें से ये तीन कॉन्सुलेट जो हैं वो बंद हो चुके हैं, जिसमें कांधार का कॉन्सुलेट अभी बंद हुआ है, जलालाबाद और हैरत का कॉन्सुलेट बहुत पहले ही बंद हो चुका है, और इसके बाद में बस एक कॉन्सुलेट जो मज़ार शरीफ का कॉन्सुलेट है वो अभी चालू रहेगा, और हमारी एम्बेसी जो है काबुल के अंदर में वो चालू रहेगी। तो ये थी लेटेस्ट न्यूज़ हमारी एक्सटर्नल अफेयर्स से जुड़ी हुई और डिप्लोमेटिक रिलेशन से जुड़ी हुई। और अगर आप और ऐसी न्यूज़ देखना चाहते हैं और ऐसे करंट अफेयर देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you so much. जय हिंद।